नमस्कार दोस्तूं। UPPSC ने अभी कलेंडर जारी किया है, आगामी कुछ परिच्छाओं का, जिसमें कुछ महत्पूर्ण प्रारंभीक परिच्छाएं भी होनी हैं। उसमें एक परिच्छा है, खंड सिच्छा अधिकारी की, BEO के नाम से जिसे आप जानते हैं। दूसरी एक परिच्छा है RO-ARO की, जो 2016 की परिच्छा है, और एक परिच्छा है UP-PCS 2020 की, ये भी प्रार्णभीक परिच्छा होनी है। इन तीन परिच्छाओं के बारे में भी उसमें चर्चा की गई है। इसमें जो खंड सिच्छा अधिकारी की परिच्छा है, इन तीनों में सबसे पहले होनी है, 16 तारीक को, 16 अगस्त को ये परिच्छा होनी है, 2020 में, पहले इस परिच्छा की तिथी 22 मार्च, 22 मार्च 2020 को ये परिच्छा होनी थी, तब तक COVID-19 आटप का, COVID-19 पहले आ गया था, लेकिन भारत में इसका प्रभाव दिखने लगा, और तेजी से मरीज उस समय बढ़ने वाले ही थे कि लागडाउन हो गया, तो आयोग ने भी अंत समय में ये परिच्छा टाल दी थी, ये चर्चा मैं क्यों कर रहा हूँ, उसका कुछ निहतार्त है, कु है, उनके दिमाग में सबसे पहला प्रश्ण ये चल रहा है, कि यदि 22 मार्च को परिच्छा थी और लास्ट मोमेंट में इसको कैंसिल किया गया, कि 22 मार्च को नहीं हो गी अब, और अब 16 अगस्त को रखा गया है, तो क्या पेपर पुराना आएगा, यानि कि पेपर पहले जिसको सेट किया गया था, क्या वो पेपर आएगा, ये बात दिमाग में क्यों चल रही है, और तो कोई भी प्रश्ण कैसा भी पूछा जाए, लेकिन करेंट अफेर के बारे में अगर हम बात करें, तो करेंट अफेर में जब पेपर होता है, उसके पहले तक की ही पूछी जाती है, और ये वास्तों में बहुत महत्पूर्ण है, कि अगर पुराना पेपर आएगा, तो हम मार्च के बाद करेंट अफेर ना पढ़ें, मार्च 2020 तक ही करेंट अफेर हम पढ़ लें, और हमारा काम बन जाएगा, ये सबसे पहला प्रश्ण है कि करेंट अफे ये है कि पेपर जो है, ये अब नए पैटरन पर यूपी कमिशन ले रहा है, तो इस पेपर की लाष्ट समय में तयारी कैसे करें, दो महीने का अभी समय है, तो दो महीने में, टू मन्स में, इसकी तयारी, यानि कि रिवीजन कैसे करें, कौन सी चीज़ें हैं, जो हैं, वो महत्पूर्ण मुद्दा ये है कि इन सभी चीजों के लिए चाहे वो current affair है चाहे वो आपका traditional GS है उसके revision के लिए आपकी संदर्व सामगरी क्या होनी चाहिए और क्या क्या पढ़ना चाहिए यानि कि क्या पढ़ना है और कहां से पढ़ना है वो कहां पे दिया हुआ है ये दो म चीजों पर हम यहां पर अगर चर्चा कर लें थोड़ा सा तो आपका ये कारिप आसान हो जाएगा सबसे पहली बात हम करते हैं कि current affair कब तक पूछा जाएगा current affair ये कब तक पूछा जाएगा कब तक का current affair view के लिए आपको पढ़ना चाहिए point number one अगर old paper पूछा जाता है तो old paper में तो March तक का ही रहेगा अगर old paper पूछा जाता है तो इसमें तो March 2020 तक का रहेगा लेकिन ये हम दावा नहीं कर सकते ये हम guarantee नहीं ले सकते कोई भी इस पे शियोर नहीं है कि paper पहले बन चुका है कि अब बनेगा कई बार ऐसा होता है कि paper बना हुआ रखा रहता है लेकिन print last moment पे होता है और अगर paper print नहीं हुआ होगा तो उसको change करना कोई बड़ी बात नहीं है print नहीं है तो वो change हो जाएगा और ये changed हो गया तो new paper आपके सामने आ जाएगा और जो new paper होगा अगर वो इस समय बनाये जाएगा या अगस्त में बनाये जाएगा तो उसमें आपसे अपेच्छा की जाएगी कि अगस्त तक का अगस्त 2020 तक का current affair आप पढ़कर जाएगा ठीक अगर कोई कुछ बताएगा तो वो केवल एक अंदाजा लगा रहा है बाकी और उसको कुछ पता नहीं किसी को भी क्योंकि आयो की ये बहुत गुपती चीजें होती है और उनको वो leak नहीं होने देता है तो अब आप सेफ कंडिशन में जाने के लिए क्या करेंगे लाश्ट मॉमेंट तक का यानि कि करेंट अफियर कहां तक का पढ़ना है आपको अगस्त तक का पढ़ना है 16 अगस्त को पेपर है तो कम से कम 10 अगस्त या 5 अगस्त आप कह सकते हैं और मैं तो कहूंगा कि 10 अगस्त तक का करेंट अफियर आप पढ़ लेंगे तो आपको कु औल एक इसमें ये फायदा ही फायदा है, ये फायदा है कि अगर नया पूछा जाएंगा कर little affair तब ही आप examination hal में पेसर में नहीं रहेंगे, comfort zone में रहेंगे और examination जो होता है वो सारा खेल होता है comfort zone में रहने का comfort zone कहां से आता है comfort zone आपके practice से आता है comfort zone आपके पढ़ने से आता है अब ये तो हमारा हो गया पहला मुद्दा अब दूसरा मुद्दा ये है कि ये जो दो मन्थ है दूसरे मुद्दे के हमने बात की थी कि ये दो मन्थ जो है इसमें हम revision कहां से करें आपको मैं बताना चाहता हूँ कि कोई भी UPPSC का जो एक्जाम होता है उसको पास करने के लिए तीन चार सब्जेक्ट जो है चार सब्जेक्ट वो विल्कुल कोर होते हैं जिनको आप छोड़ कर नहीं जा सकते पहला इसमें होता है history, history के अच्छे कासे प्रस्ण पूछे जाते हैं इनकी मात्रा अच्छी होती है दूसरा जोग्रफी का होता है portion, तीसरा portion होता है पॉलीटी का और जो खंड सिच्छा अधिकारी का अभी तक का पेपर रहा है, उसमें साइंस का भी हिस्सा काफी अच्छा रहा है तो चौथा हिससा आप science कर लीजिए, इसके अलावा economics होता है, यानि Indian economy, इसके अलावा आप से पूछा जाता है UP के बारे में, UP special, ठीक है, इसके अलावा इसमें maths भी है, और reasoning भी है, economics, जो यह को लिखा हुआ है, UP special, maths और reasoning के बारे में भी हम बात में बात करेंगे, पहले हम बात कर लेते हैं, चार जो core subject है, core portion है, मा लिजे history की बात करें, तो आपको last moment में क्या करना चाहिए, सबसे ज़्यादा जरूरी है कि आप practice करें, और practice करने के लिए सबसे अच्छा है कि आप पुराने paper जो हैं, उनको देखें, कुछ नई test series करें, और जितना ज़्यादा कर पाएं, उतने ज़्यादा प्रश्णों का, हल आप कर लें, examination hall में जाने से पहले, जब आप examination hall में पहुँचें, तो आपको लगे कि जैसा घर पे कर रहे थे बैटके, वैसा ही कुछ हमको यहाँ पर करना है, तो practice आपको करना है, दूसरा अगर history की अगर हम बात करें, ये practice तो सब पे लागो होता है, चाहे वो geography हो, history हो, policy हो, economy हो, UP हो, GS के किसी भी portion पे लागो होता है, अब history में पढ़ें क्या, history में अगर सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, तो वो modern पूछा जाता है, modern history से, और स्वतनता संगर से ज़्यादा प्रशन पूछे जाते हैं, उधारन के लिए मैं आपको बता रहा हूँ अभी तक के जो वायसराय हैं, इन पे प्रशन बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं, अभी तक जो प्रशन पूछे गए हैं, वो 1857 की क्रांती पर पूछे गए हैं, अभी तक जो प्रशन पूछे गए हैं, वो प्राचीन भारत में अगर हम जाएं, तो सिंदु औहरपा सब जिसे जहां से प्रश्ण निश्चित तोर पर आते ही हैं, उनमें कुछ चीज़ें ऐसी आपको मिल जाएंगी, जो एक एक पेज में हैं, लेकिन हर बार के लिए important है, तो उनको revise करके आपको हर हाल में अब भी जाना है, अगर अभी तक इससे पूछा गया है, तो आगे भी इस से पूछा जाएगा, ऐसा नहीं है कि बिलकुल अलग से कुछ आएगा, question का प्रकार अलग हो सकता है, जो प्रश्ण का तरीका है, पूछने का वो अलग हो सकता है, लेकिन जो chapters हैं, जो जैसे थे वैसे important रहते हैं, आप लोगों को जो भी जनजातिये विद्रो हुए हैं, उ सब्दावलियां हैं, बहुत सारी सब्दावलियां जिन पर प्रश्ण पूछे जाते हैं, उनको करके जाना है, दच्छिन भारत के इतिहास में भी जब आप पढ़ेंगे, तो वहाँ पर भी ऐसी सब्दावलियां आपको मिल जाएंगे, कुछ रचनाएं हैं, जो इतिहास क स्रोत के तोर पर कारे करती हैं, उनको आपको पढ़के जाना है, इस तरीके से ये important topic हो गया, हिस्ट्री के जो आप, ये जो दो महिना है, इसमें revision आसानी से इसका कर सकते हैं, अगर भूगोल में हम बात करें, तो भूगोल में, अगर विसु भूगोल, यानि की word geography और Indian geography, द हो important है, घास की भूमियां जो हैं, वो important है, ऐसे जलवाई प्रदेश के बारे में आपको पढ़के जाना चाहिए, बनस्पतियों के बारे में बढ़ने के जाना चाहिए, जलवाई प्रदेश जो division विभिन विद्वानों ने किया है, कोपन ने जो division किया, ये सब आप भले मत पढ़िये, लेकिन उनकी features याद होने चाहिए, आपको अच्छांस देशांतर के बारे में basic ज्यानकारी होनी चाहिए, आपको mapping के बारे में जो current affair के मुद्दे हैं, उनको भी relate करके तयार करना चाहिए, आप विश्वस्तर की जीलें देख लीजिए, विश्वस्तर की नदि बहुत important है, भारत का जो जल्वाय प्रदेश है, भारत की बनस्पतियां जो है, वो बहुत important है, सिचाई परियोजनाय, बहुदेशिये परियोजनाय बहुत important है, खनी संबंदी जो आकड़े है, agriculture के जो आकड़े है, वो बहुत important है, जनसंख्या नगरी कराना आप अलग से अ भारत का भौतिक विन्यास, भारत के बारे में जो बेसिक नालेज होता है, भारत के उत्तर से दच्छन और पूर्ष के पश्चिम लंबाई चौड़ाई कितनी है, इसके बारे में आप पढ़के जाएं। भारत के राज्यों और किंसासित प्रदेसों के बारे में जो महत्पूर्ण चीज़ें उनको पढ़िये, भारत के जो कल्चर के बारे में जोगरफी में कुछ चीज़ें आ जाती है, जो पूछी जाती है, आना कौन सा त्योहार कहां मनाया जाता है, कौन सी जैसे इन नेशनल पूछ लिये जाते हैं, ऐसे पच्छी अभ्यारण, वनीजी अभ्यारण, ये सब पूछ लिये जाते हैं, तो ये सब आपको रिवाइस करके जाना है, कौन कौन सी अन्सूची है, आपको महत्बूर्ण अनुछेदों के बारे में जानकारी होनी चाहिए, आपको fundamental right के बारे में, fundamental duty के बारे में, और DPSP के बारे में, जो राज के नीद नीदे सकता तो है, इनको कभी भी छोड़ के नहीं जाना है, जो कुछ समयधानिक और समयधानितर संस्थाएं हैं, उनके बारे में आप पढ़के जाईए, नीद या आयोग के बारे में हमेशा आप अप समंदित, जो चुनाओ समंदि जो प्रावधान हैं, उनको पढ़के जाईए, चुनाओ से रिलेटेट भी जितनी चीज़े हैं, वो पढ़िए, कितने सदस्य हैं, संसत क्या होती है, विधान सभा क्या होती है, विधान परिसत कहां कहां है, ये सब important topic होते हैं, जहां से होग है, विटामिन्स हैं, उसमें जो खनीज लवण हैं, इनके बारे में आप पढ़के जाईए, महत्पून जो सरीर के अंग हैं, जैसे किड़नी है, अगनासे है, है ना, ऐसे आपकी सिर के बारे में, कौन-कौन से उसके पार्ट होते हैं, उसका क्या कार होता है, आख के कान के बारे में, जो भी आधे-ाधे एक-एक पेज के माटेरियल हैं, इनको रिवाईज करके आपको जाना है, अगर आप भौतिक विज्ञान में देखें, तो मापक पढ़के आपको जाना है, भौतिक विज्ञान में आपको प्रकास पढ़के जाना है, भौतिक विज्ञ में बहुत ज़्यादा दाइरा नहीं है लेकिन कुछ तत्तों के बारे में पूछ लिया जाता है है ना तो उनको आप देख लीजिए रिवाइज कर लीजिए कुछ आपका पर्मानेंट कुश्चन का वैंक होता ही है जहां से बार बार रिवीजन होता है और यह हर प्रशन अगर आप कर लेंगे तो सतर से असी प्रashin यहां से आपको आराम से मिल जाएंगे 25 प्रashin कम से कम हिस्ट्री से ऐसे ही 25 प्रash fruit से पंद्रा पॉलिटी से और पंद्रा साइन से 80 प्रशन ये हो गए इन पॉर्शन को अगर आप मजबूत कर लेते हैं तो आप बारी आती है एकोनॉमी की जो इंडियन एकोनॉमी का पॉर्शन पूछा जाता है खास करके UPPSC में तो कुछ concept based प्रशन यहां पर पूछे जाते हैं और इन concept के साथ में total current affair से इसको relate कर दिया जाता है economy में current affair बहुत महत्पून हो जाता है आर्थिक परद्रिस जो आप पढ़ते हैं वो current affair एकोनॉमी का होता है और वो महत्पून हो जाता है आप राष्टी AI के बारे में RBI के बारे में और जो हमारे यहां पंचवर्ची युजनाय चलती थी युजना आयोग जो था थोड़ा बहुत उसके बारे में नीती आयोग के बारे में आप यहां भी पढ़ते हैं concept based जो प्रश्ण है उनको तयार कर लीजिए बाकी current affair में आपका यहां से तयार हो जाएगा अब बात आती है maths और reasoning की maths और reasoning को लेकर बहुत लोग परिशान हो रहे हैं मैं यहां पर बताना चाहता हूँ कि total 15 के लगभग question इसमें दोनों portion को मिला कर आएंगे अगर 15-17 question इसमें से आते हैं तो reasoning के आधे प्रश्ण रहेंगे इसमें 57 प्रश्ण जो 7-8 प्रश्ण reasoning के रहेंगे उनमें से 5-7 प्रश्ण आप आसानी से कर लेंगे कोई भी जो पढ़कर कहीं से भी आप थोड़ा से revise करके अगर जाएंगे कहीं से भी पढ़कर जाएंगे तो 57 प्रश्ण कर लेंगे नहीं पढ़कर जाएंगे तब भी कर लेंगे और एक आत प्रश्ण आप math का भी कर लेंगे इतना ज़्यादा इसके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है इसमें भी जैसे math में है, प्रत्ता important है, series वाले प्रशन important है, reasoning में, ऐसे ही कुछ प्रशन है, जैसे कारे, चाल और समय, चाल और दूरी, इन सब चीजों से पूछे जाते हैं, जो हर बार के सदाबहार नगमे हैं, तो सदाबहार नगमे आप तयार रखें, नए गाने पे dance करने कि कुछिस से ज़्यादा अच्छा है, पुराने गानों का बार बार revision करना, है न, तो अगर आप उनको revise करके तयार रखेंगे, यहाँ पे गाने का मतलब यह है, कि वो सदाबहार नगमे होते हैं, रफी के गाने कभी outdated नहीं होंगे, मुकेस के गाने कभी outdated नहीं होंगे, और पहले भी बताया कि जनगरना हर हाल में तयार कर लेनी है, आपको बजट हर हाल में तयार कर लेना है, आपको जो forest report अभी जल्दी में जो release हुई है, 2019 की, तो उसको तयार कर लेना है, आपको जो खनी सम्बंदी आकड़े हैं, उनको revise करके जाना है, आपको जो क्रिसी agriculture सम्बं अंतराष्टिय, आर्थिक, राजनीतिक, व्यक्तित्व और जो भी जितने भी portion होते हैं, उसमें सुचकांग जैसे आपको हर हाल में देख के जाना है, current affair में, आपको अंतराष्टिय संस्थाओं के बारे में जो development हुआ है, COVID-19 पे भी कुछ प्रशन आपको तयार करने जाता है, तो इसको छोड़कर आपको नहीं जाना है, हर हाल में इन चीजों को पढ़के जाना है, और इन सब में सबसे important है daily practice, अगर आप practice नहीं करेंगे, तो इन सब चीजों का कोई मतलब नहीं रह जाएगा, आप कम से कम 100-200 प्रशन रोज practice करेंगे 2 मंथ तक, दो महीने अगर इसको आप कर लेते हैं, तो PT आपका पास समझ लीजिए, इसकी practice करिए, और इसका explanation जो होता है, इसको अच्छे से explanation को पढ़िए, और इससे भी जो प्रशन बनते हैं, अगर एक प्रशन उत्तर है, इसका प्रशन का एक option उत्तर है, तो जो तीन option दिये हैं, उनके बार test कर लीजिए, इसके लिए आप daily कुछ कारिक्रम होते हैं, जैसे अपना भी एक कारिक्रम है, daily 30, उसको आप देख सकते है, morning gk का एक कारिक्रम है, तो आप daily 30 देखकर भी इसको तयारी कर सकते हैं, daily 30 में हम रोज एक topic उठाते हैं, और साथ में current affair उसको discuss करते हैं, ऐसे जो morning g ठीके का हमारा topic है, उसमें एक topic उठाते हैं, उसके बारे में detail हम अध्यन करते हैं, ये सारा काम अगर आप करके जाएंगे, तो आपको pre-pass होने से कोई नहीं रोख सकता है, practice करके, या आप अपने आप कर लीजिए, कैसे भी करिए, कहीं से भी करिए, लेकिन करके जाईए, क अगर आपकी रूच होगी, तो इस कारिकरम में आप registration कर सकते हैं, ये सूचना आपके लिए है, हम लोग यहाँ पर आपके लिए ये कर रहे हैं, कि ये सारा जो practice वाला portion है, कुछ मदद यहाँ पर आपको हम लोग कर सकते हैं, हमने एक कारिकरम launch किया है, और उस कारिकरम का न इसको अलग से हम launch कर रहे है, प्रिपल 999 का ये कारिकरम है, लेकिन इस समय ये 499 रूपय मैंने इसकी फीस इसलिए रखी है, कि लोग कर रहे हैं, COVID-19 में बहुत हम परिशान हैं, पैसे हमारे पास नहीं है, तो आप 499 रूपय खर्च करिए, इसलिए कि आप उसको गंभीरत से लीजिए, और इस कारिकरम के तहट आपको क्या-क्या मिलेगा, ये मैं सार्ट में बताया दे रहा हूं, अगर आपकी रूची होगी, तो इस पर registration कीजिएगा, भी registration का process भी मैं बताया दे रहा हूं, नवंबर से अगस्त तक, यानि अगस्त में परिच्छा होनी है, तब का मासिक करेंड़ फेर वीडियो और PDF यहां पर मिल जाएगा, महत्पूर्ण टाफिकों पर वीडियो और PDF हम देंगे, कुछ टॉपिक होंगे, 20, 25, 30 वीडियो यहां पर हम दे देंगे, इससे कम नहीं, इससे ज़्यादा ही, किसी ओम खनीज के अदे तनाकडे, वीडियो औ दस प्रेक्टिस सेट, यह जो दस प्रेक्टिस सेट होंगे, यह आप मान के चलिए, कि यह ऐसे प्रेक्टिस सेट होंगे, ऐसे टेस्ट सीरीज होगी, कि आप वहां से जब प्रशन करेंगे, तो इससे कठिन प्रशन आपको आयोग में नहीं मिलेंगे, आयोग के प्रशन प अगर आपको कोई जरूरत पढ़ती है तो हम अपनी टीम से बात करके बहुत जरूरत पढ़ने पर ऐसा कर लेंगे और समय समय पर पर परिच्छा पास करने हैं तो आवस्यक सुझाओ और मार्गदर्सन जैसे आज हमने डिसकस किया क्या-क्या पढ़के जाना चाहिए ऐसे और बहुत सारी चीज़ें होती हैं बहुत सारी ट्रिक्स होती हैं जिनके आधार पर आप अगर बाइडर लाइन पर हैं तो परिच्छा पास कर सकते हैं ये काम आप कंप्लीट हमारे जिम में छोड़ सकते हैं केवल 499 रुपिय इसकी फीस हमने रखिए बहुत मामूली सा ये काम कर पाते हैं जब पहले से हमको पता होता है कि कितनी संख्या के लिए हमको ये काम करना है तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है आपको रेजिस्टेशन भर कर देना है आप UPPSC-target.com पर जाएंगे और वहां पर आपको ये रेजिस्टेशन फार्म मिल जाएगा और पर इयाँ पर क्लिक करेंगे ठीक है रेजिस्टेशन पर जैसे यह आप क्लिक करेंगे यहाँ पर यह ऑप्षन खुल के आएगा नेब यहाँ पर आप कुछ भी अक्स-वाव-ई-जेट नाम लिख देएंगे मलब जो आपका नाम है वही लिखेंगे यहाँ पर डौंटेक् जी मैंने बताई इसको फालू करिए. Thank you, thank you very much.